Student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों, आज के लेक्चर में हम जानेंगे कि Acid और Base को आइडेंटिफाई कैसे करें और हिंदी में अगर बात करते हैं तो अम्ल और क्षार को कैसे पहचानें। बहुत ही आसान सी और एक सिंपल सी ट्रिक है जिसके द्वारा आज के बाद किसी भी कंपाउंड, अगर आपको बहुत सारे कंपाउंड दे दिए जाएं और आपसे पूछा जाए कि इसमें से बताइए कि Acid कौन सा है और Base कौन सा है, यानी अम्ल कौन सा है और क्षार कौन सा है, तो आप बस दो सेकंड में उस क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। तो बहुत ही सुपर ट्रिक है, बहुत ही अच्छी ट्रिक है। आज के बाद आप सारी चीज़ें, मतलब Acid Base फाइंड करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर करिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा जिससे हर एक चीज़ आपको क्लियर हो, क्योंकि आप अगर पूरी चीज़ देखेंगे तभी आप सारी चीज़ें समझ पाएंगे। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। Trick to identify acid and base, यानी धातु और अधातु कैसे पहचाने बच्चों, ठीक है। इंग्लिश में क्या होगा कि Acid Base को आइडेंटिफाई कैसे करें, और बहुत सारे बच्चे हिंदी मीडियम के होते हैं तो उनके लिए हो जाएगा कि धातु और अधातु कैसे पहचानें, और इसकी एक बहुत ही अच्छी और शानदार ट्रिक है। देखो, सबसे पहले हम बात करते हैं, हमें कुछ कंपाउंड दिए गए हैं और इन कंपाउंड में कौन सा Acid है और कौन सा Base है, इसे हम कैसे पहचानेंगे। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक चीज़ आप याद करिएगा, Acid कैसे पहचानते हैं। अगर किसी कंपाउंड के स्टार्टिंग में H है, ठीक है, किसी भी कंपाउंड के स्टार्टिंग में क्या है बच्चों, H है, ठीक, तो वो क्या होगा, हमेशा Acid होगा यानी अम्ल होगा। कैसे? अगर कोई कंपाउंड लिखा हुआ है और उसके स्टार्टिंग में हाइड्रोजन यानी H है तो वो क्या होगा बच्चों, वो हमारा Acid होगा, यानी हिंदी में उसे बोलेंगे अम्ल होगा, ठीक है। लेकिन, लेकिन यहाँ पर अगर बात करें हम Acid, यहाँ पर बात करते हैं H2O और H2O की, तो H2O क्या होता है बच्चों, ये एसिडिक भी होता है और बेसिक भी होता है, ये एक एक्सेप्शन है, ठीक है, क्योंकि इसके स्टार्ट में भी H है और लास्ट में भी H है। तो H2O क्या होता है, Acid भी होता है यानी एसिडिक मीडियम में भी होता है और OH मतलब बेसिक भी होता है, तो ये Acid और Base दोनों हो सकता है। उसके बाद H2SO4 में देखिएगा हाइड्रोजन से स्टार्ट है तो ये क्या है, Acid है। H2SO3 ये भी हमारा क्या है, Acid है। ये भी देखो HNO2 की बात करते हैं तो H से स्टार्ट है बच्चों, तो ये Acid है। तो जो भी कंपाउंड शुरुआत में H से स्टार्ट होता है वो हमारा क्या होता है, वो Acid होता है बच्चों। HNO3 में H से start, H3PO4 ये भी हमारा क्या है, Acid है, ठीक है। H3PO3 ये भी Acid है, H3PO2 ये भी Acid है, H2CO3 ये भी Acid है। क्यों? क्योंकि ये सभी देखो H से स्टार्ट हो रहे हैं बच्चों, ठीक है। HClO3 ये भी हमारा क्या है, Acid है, और H3BO3 ये भी हमारा Acid है। देखो बच्चों, अब देखो जैसे NO2, CO2, SO2 ये क्या है, क्या ये भी Acid है? कैसे पहचानेंगे? तो बच्चों जितने भी हमारे नॉन मेटल के ऑक्साइड होंगे यानी अधातुओं के जो ऑक्साइड होंगे, जैसे NO2, ये भी नॉन मेटल ऑक्साइड है। तो जितने भी हमारे नॉन मेटल ऑक्साइड होते हैं वो क्या होते हैं बच्चों, वो हमारे होते हैं Acid. ठीक है, यानी नॉन मेटल के जितने भी ऑक्साइड होते हैं वो क्या होंगे, Acid होते हैं। और Acid कैसे पहचानेंगे, तो ऐसे कंपाउंड जिनमें सी डबल ओ एच दिया जाए लास्ट में, ऐसे कंपाउंड जिनमें लास्ट में सी डबल ओ एच दिया जाए वो क्या होते हैं, वो भी Acid होते हैं। तो H C double O H, H C H three C double O H, C two H five C double O H, C three H seven C double O H. तो ये भी क्या है हमारा Acid, यानी ऐसे कंपाउंड जिनके लास्ट में सी डबल ओ एच आएगा तो वो भी बच्चों क्या होते हैं, वो Acid होते हैं। क्या होंगे, Acid होंगे। तो मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे कि Acid कैसे पहचानेंगे। अगर स्टार्टिंग में हाइड्रोजन आता है तो वो Acid होंगे, अगर नॉन मेटल के ऑक्साइड होंगे तो वो भी Acid के अंतर्गत आते हैं, और ऐसे कंपाउंड जिनके लास्ट में सी डबल ओ एच होगा वो भी Acid में आएंगे। बोलो समझ में आया? मेरे हिसाब से आपको समझ में आया होगा, सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। ठीक है, तो Acid पहचान जाओगे। अब इधर देखो, अब हम बात करेंगे Base कैसे पहचानें। तो जिनके लास्ट में ओ एच दिया जाए, ठीक, ये देखो जैसे एल आई ओ एच है ना, N A O H, C A O H का होल ट्वाइस, के ओ एच हो गया, सी एस ओ एच हो गया, एम जी ओ एच का होल ट्वाइस हो गया, बी ए ओ एच का होल ट्वाइस हो गया, ये लास्ट में N H four O H हो गया और A L two O H का होल। तो लास्ट में जहां पर भी ओ एच दिया जाए वो क्या होंगे बच्चों, वो Base होंगे। क्या होंगे, Base होंगे। तो लास्ट में अगर ओ एच आपको दिख रहा है तो वो क्या हो जाएगा, वहां पर हमारा क्या होगा, Base होगा। Base का मतलब जिसे हम लोग क्षार बोलते हैं। आगे देखो यहाँ पर, आगे जैसे टेन नंबर आता है कि C A O, C U two O है ना, A L two O three, M G O, B O, L I two O है ना, N A two O, K two O, R B O two, M N O two, F E two O three, M N O two, F E two O three, दो बार हो गया, T I O two, V two O three. तो ये जितने भी हमारे मेटल ऑक्साइड हैं, ठीक है, जब मेटल ऑक्साइड आपको दिए जाएं, ये सभी मेटल ऑक्साइड हैं, तो जितने भी हमारे मेटल ऑक्साइड होते हैं वो सभी के सभी क्या होते हैं, Base होते हैं। क्या होते हैं, जितने भी मेटल ऑक्साइड होते हैं बच्चों वो क्या होते हैं, Base होते हैं। वो क्या होते हैं, हिंदी में बोले तो उनको क्षार होते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि Base क्या है, Acid क्या है, है ना। ये बहुत ही आसान सा तरीका है और मेरे हिसाब से अब आप हर एक कंपाउंड को पहचान जाएंगे कि कौन सा कंपाउंड हमारा Acid है और कौन सा कंपाउंड हमारा Base है। बहुत ही सुपर ट्रिक है, इसके द्वारा आज के बाद आप कभी भी Acid Base पहचानना या Acid Base क्या होते हैं ये कभी नहीं भूलेंगे। तो आज के लेक्चर में इतना ही रखते हैं बच्चों, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को जितना हो सके लाइक और शेयर करिएगा। Thank you for this class.